महिलाओं के सांथ गंबीर अपरात हुआ और यह अपरात अक्षम में है और दोश्यों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंद्र सरकार राज्य सरकार मिल करके भरपूर प्रयास कर रही है अगर इनोंने ग्राम बंत्री जी की मनीपूर की चर्चा पर सहमती दिखाई होती तो अकेले मनीपूर विशेपर विस्तार से चर्चा हो सकती थी हर पहलू पर चर्चा हो सकती थी और उनको भी बहुत कुछ कहने का मोका मिल सकता था लेकिन उनको चर्चा में रस नहीं तो और कल अभीद भाई ने विस्तार से इस विशाई की चीज़े जब रखी तो देश को भी आश्यरे हुआ है कि लोग इतना जूट फैला सकते हैं ऐ ऐसे ऐसे पाप करके गए हैं लोग और उन्हाने आज जब अविश्वास का प्रस्ताव लाए और अविश्वास में सारे विश्यरे पर वो बोले तो ट्रेजरी बेंच का विदाइत्व बनता है कि देश के विश्वास को प्रगट करें देश के विश्वास को नई ताकत द देश के प्रतिय विश्वात करने वालों के लिए करारा जवाब दें यह हमारा विदाई तो बनता है हमने कहा था अकले मणिपूर के लिए आओ चर्चा करो ग्राम मंत्री जेने चिठ्छे लिए करके कहा था उनके विबाग से जुड़ा विश्वाय था लेकिन साहत नहीं था इरादा नहीं था और पेट में पाप था दर्द पेट में हो रहा था और फोड रहे थे सर इसका यह परणाम था आदन्य अद्यक जी मनिपूर की स्तिती पर देश के ग्रह मत्री सिर्मान अमित शाहने कल दो घंटे तक विस्तार्च और बड़े धैरिय से जरती भर्वी राजलीती के बिना सारे विशय को विस्तार्च समझाया सरकार की और देश की चिंता को प्रगट है और उसमें देश की जनता को जागरू करने का भी प्रयास था उसमें इस पूरे सदन की तरब से एक विश्वास का संदेश मनिपूर को पहुंचाने का इरादा था उसमें जन सामाने को सिक्षित करने का भी प्रयास था एक नेक इमानदारी से देश की भलाई के लिए और मणिपूर की समस्या के लिए रास्ते खोजेना एक प्रयास था लेकिन सिवाय राजलिती कुछ करना नहीं है इसलिए इन्होंने यही खेल किये यही स्थिता किये कि अधरिने अध्यट महोद आए कि कल बैसे विस्तार से अमीद भाई ने बताया है कि मणिपूर में अधालत का एक खैसला आया कि अब अधालतों में क्या हो रहा है वह हम जानते हैं और उसके पक्ष विपक्ष में जो परिस्तित्या बनी हिंसा का दौर शुरू हो गए और उसमें बहुत परिवारों को मुश्किल हुए अने दोने अपने स्वजन भी खोए महिलाओं के सांथ गंबीर अपराथ हुआ और यह अपराथ अक्षम में है और दोश्यों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंदर सरकार राज्य सरकार मिल करके भरपूर प्रयास कर रही है और में देश के समी नागरुकों को आस्वस्त करना चाहता हूँ कि जिस प्रकार चे प्रयास चल रहे हैं निकट भविश में सांति का सुरत जुरूर उगेगा मनी को फिर एक बार नए आत्मी स्वास के साथ आगे पड़ेगा मैं बनीपूर के लोगों से भी आगरपूर को कहना चाहता हूँ वहां की माताओं बेहनों बेटियों से कहना चाहता हूँ देश आपके साथ है यह सदन आपके साथ है हम सब मिल करके कोई यह हो या न हो हम सब मिल करके इस चनोती का समाधा निका लेंगे वहां फिर से स्वांती की स्थापना होगी मैं मनिपूर के लोगों को विश्वाद दिलाता हूँ कि मनिपूर फिर विकास के रहा पर तेज गरती से आगे बढ़े उसमें कोई प्रयांसों में कोर कसर नहीं रहेगी